तो दोस्तों, जैसा कि अप्रैल का महीना आ चुका है और गर्मी अब बहुत ही ज़्यादा तेज़ हो रही है। तो दोस्तों, हमारे यहाँ पे जैसा कि 40 डिग्री क्रॉस कर चुका है और बहुत सारे ऐसा जगह है दोस्तों जहाँ 45 डिग्री भी क्रॉस हो चुका है। तो आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को कुछ ऐसे टिप्स और कुछ कुछ ऐसा फर्टिलाइज़र बताऊंगी जिसका उपयोग अगर आप इस गर्मी में कर लेते हो तो आपका जो गुलाब का पौधा है वो पूरे गर्मी में इस तरह से एकदम हरा भरा बना रहेगा। गुलाब का जो पौधा होता है दोस्तों वो ज़्यादा गर्मी बर्दाश्त नहीं कर पाता है। हमें गुलाब के पौधे की केयर गर्मी में बहुत ही अच्छे से करनी पड़ती है और बहुत सारी ऐसे बातों पर ध्यान देना पड़ता है और बहुत सारा ऐसा जो है वो काम अपने गुलाब के पौधे में करना पड़ता है, तभी जो है हम अपने गुलाब के पौधे को गर्मी से बचा सकते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को यही सारे टिप्स बताऊंगी कि आपको क्या-क्या अपने गुलाब के पौधे में काम करने हैं और कौन-कौन से आपको फर्टिलाइज़र अभी अपने गुलाब के पौधे में देने हैं, ताकि जो है आने वाली गर्मी में भी आपका गुलाब का जो पौधा है वो इस तरह से हरा भरा बना रहे। तो नमस्ते दोस्तों, मैं हूं किरण और मैं स्वागत करती हूं आप सभी का मेरे इस यूट्यूब चैनल CHHOTI SI BAGIYA में। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप सोचोगे दोस्तों कि गर्मी आ रही है, बहुत ही तेज़ धूप दे रही है, तो हमें अपने पौधे को धूप में नहीं रखना है, तो भी जो है दोस्तों आपका गुलाब का पौधा ग्रोथ नहीं करेगा और हरा भरा नहीं रहेगा। क्योंकि गुलाब का पौधा पौधा को जो है दोस्तों फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया करने के लिए, उसको खाना बनाने के लिए धूप की बहुत ही ज़्यादा आवश्यकता है। तो आपको किस टाइम का धूप दिलाना है और कितना धूप दिलाना है दोस्तों, मैं आप सभी को बताती हूँ। तो सुबह का जो है दोस्तों तीन से चार घंटा का धूप आपको अपने पौधे में दिलाना है। उसके बाद जो है दोस्तों आपको उसको शेडी एरिया में कर देना है। फिर शाम का धूप जो है दोस्तों आप दो से तीन घंटे का अपने पौधे को दिलाओ, नहीं तो दोस्तों आपका पौधा जो है वो इस तरह से हरा भरा नहीं रहेगा। थोड़ी सी आपको मेहनत करनी पड़ेगी दोस्तों अगर आप अपने पौधे में ग्रोथ चाहते हो और उसको इस तरह से हरा भरा बनाए रखना चाहते हो तो, क्योंकि अगर ज़्यादा धूप आप अपने पौधे में दिला दोगे तो आपका पौधा जो है वो जल भी सकता है, उसमें जितनी भी सारी जो नई नई ब्रांचेज आएगी वो भी जो है दोस्तों वो मुरझा जाएगी। देख सकते हैं इस तरह से जो नई नई ब्रांचेज आती है वो ये पत्तियाँ जो होती है दोस्तों ये बहुत ही कोमल होती है, तो ये बहुत ही जल्दी जो है वो जल जाती है और सिकुड़ जाती है। तो इसे हमें धूप से बचाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, तभी हमारा पौधा में जो है दोस्तों वो इस तरह से हरा भरा बना रहेगा। बाद में बात करती हूँ दोस्तों दूसरे टिप्स की। दूसरा टिप्स ये है दोस्तों कि आपको जो है अपने पौधे में मिट्टी में जो है वो नमी को बनाए रखना है, ज़्यादा सूखने नहीं देना है दोस्तों आपके पौधे को, क्योंकि अगर आपके पौधे की मिट्टी जो है वो बहुत ही सूख जाएगी तो क्या होगा दोस्तों, आपका जो पौधा है वो मुरझाने लगेगा। और पौधा अगर मुरझाने लगेगा दोस्तों तो फिर उसमें जो है वो, वो ब्रांचेस तक न्यूट्रिशन को कैसे पहुंचाएगा। तो हमें जो है दोस्तों मिट्टी को भी अच्छे से सूखने नहीं देना है, हल्की सी नमी बनाए रखना है। और हल्की सी नमी बनाए रखने के लिए आपको क्या करना है दोस्तों, आपको दो बार जो है वो पानी अपने पौधे में देना है। इसका मतलब ये भी नहीं है दोस्तों कि आप उसमें भर भर के पानी देते रहो, तीन चार बार पानी देते रहो। अगर आप ज़्यादा पानी दोगे तो फिर आपके पौधे के रूट्स हैं वो भी जो है वो सड़ जाएंगे या फिर उसमें जो है वो फंगस वगैरह भी लग जाएगा। तो आपको उसके लिए ये करना है कि सारे ही पौधे को जो है दोस्तों देख सकते हैं मैंने किस तरह से एक जगह पे सटा सटा के रखा है। तो उसमें जो है देख सकते हैं दोस्तों सारे ही पौधे में पूरे अच्छे से धूप नहीं लग रहा है, इसकी जो पत्तियाँ हैं उसके कारण से थोड़ी सी छाया भी आ रही है। तो इस तरह से अगर हम लोग करेंगे दोस्तों तो इसमें जो है हल्की हल्की नमी बनी भी रहेगी और पानी जो है हमारा सनलाइट अच्छे से नहीं सोखेगा। दूसरा काम आप नमी बनाए रखने के लिए क्या कर सकते हो, आप उसमें जो है वो चावल के छिलके का जो है वो मिल्चिंग भी कर सकते हो, ऊपर से इसको दे सकते हो, तो इसमें जो है ये नमी बनी रहेगी। या फिर मूंगफली के छिलके को लेके भी आप मिल्चिंग कर सकते हो दोस्तों, या फिर आप कर सकते हो सूखे हुए पत्ते को भी आप ऊपर से गमले में दे सकते हो। उससे भी जो होगा दोस्तों वो जो है डायरेक्ट सनलाइट आपके गमले की मिट्टी में नहीं पड़ेगा तो आपका जो है वो पौधा अच्छे से नहीं सूखेगा। तो इस तरह से आप अपने पौधे में जो है वो नमी को बनाए रख सकते हो और नमी बनाए रखोगे तभी जो है आपका पौधा कुछ इस तरह से एकदम हरा भरा बना रहेगा। मॉर्निंग के टाइम आप शावर नहीं करना दोस्तों, आप जो है वो शाम के टाइम अपने सारे ही पौधे में एक बार शावर कर देना। आप इस शाम के टाइम पे इसमें शावरिंग करोगे दोस्तों तो दिन भर का जो धूप आपके पौधे को मिलेगा उससे जो है आपका पौधा इतना जो है वो गर्म रहेगा, तो आप उसमें ठंडे पानी का शावर करोगे तो आपका पौधा को जो है वो बहुत ही अच्छा लगेगा। क्योंकि जैसा कि आप लोग भी देखते होंगे दोस्तों, हम लोग भी देखते हैं कि जब हमें बहुत ज़्यादा गर्मी लगती है तो ऊपर से अगर हम लोग अपने बॉडी में ठंडे पानी का शावर करते हैं तो हमें कितना ही अच्छा लगता है। तो उसी तरह जो है दोस्तों हमारे पौधे को भी अच्छा लगेगा अगर आप पानी का शावर करोगे तो। तो आप शाम के टाइम पे अपने पौधे में एक बार शावर भी कर सकते हो। उसके बाद आपको जो काम करना है दोस्तों वो आपको ये करना है कि अगर आपके वहाँ पे अगर 45 डिग्री 46 डिग्री चला गया है तो आने वाले चार महीना जो है अप्रैल, मई, जून, जुलाई, ये चारों महीने में आपको अपने गुलाब के पौधे में ज़्यादा से ज़्यादा फ्लावरिंग नहीं लेनी है। क्योंकि अगर आप अपने पौधे में ज़्यादा से ज़्यादा फ्लावरिंग लोगे दोस्तों तो क्या होगा, पौधा जो है वो सारे ही न्यूट्रिशन को अपने फ्लावरिंग में लगाएगा और फ्लावरिंग में जब लगाएगा दोस्तों तो फिर पौधा जो है अपने पत्तियों को हरा भरा नहीं बना रख, रख पाएगा और जो है आपकी जो है वो पत्तियाँ जो है वो मुरझाने लगेगी। तो आपकी पत्तियाँ जब भी आप देखो कि मुरझा रही है, जो ब्रांचेस नई नई आ रही हैं वो मुरझा रही हैं, तो आपको क्या करना है दोस्तों, उसमें ज़्यादा से ज़्यादा फ्लावरिंग नहीं लेना है। जितनी भी सारी कलियाँ बने उनको जो है दोस्तों आपको कट करके हटा देना है। अगर आप अपने पौधे को सालों साल बनाए रखना चाहते हो, बरकरार इसी तरह से हरा भरा बनाए रखना चाहते हो, तो आपको जो है दोस्तों उसमें अभी चार महीने ज़्यादा से ज़्यादा फ्लावरिंग नहीं लेना है। उसके बाद दोस्तों आपको किस चीज़ का ध्यान रखना है, तो उसके बाद आपको जिस चीज़ का ध्यान रखना है दोस्तों वो आपको क्या करना है कि आपकी गमले की मिट्टी को जो है वो बिल्कुल भी टाइट होने नहीं देना है। आपको जो है वो समय समय पर गुड़ाई करते रहना है और इस तरह से, और इसमें जो है दोस्तों इसमें जो है वो गुड़ाई करके इसको भुरभुरी ही रखना है। अगर आप ज़्यादा टाइट कर दोगे दोस्तों तो फिर आपका जो है वो पौधा का रूट्स जो है वो ग्रोथ नहीं हो पाएगा, तो फिर वो क्या आपके पौधे जो है वो मुरझा जाएंगे और सूख जाएंगे। तो आपको इस बात का ध्यान रखना है कि जो गमले की मिट्टी की है वो पंद्रह पंद्रह दिन में सप्ते सप्ते भर में इस तरह से गुड़ाई करते रहना है। करने के बाद न्यूट्रिशन आपको जो देना है दोस्तों वो आपको जो है कोकोपीट, गोबर की खाद ये सब आप जो है अपने पौधे में अभी दे सकते हो। अभी अगर आप उन सारी चीज़ों का इस्तेमाल करोगे दोस्तों तो वो सारी चीज़ जो है वो पानी को अच्छे से सोख के रखते हैं, तभी जो है हमारे गमले की मिट्टी जो है वो नमी बनी रहती है। तो आपको उसके बाद इस चीज़ का ध्यान रखना है दोस्तों, जैसे कि अभी टंकी का पानी जो है वो बहुत ही ज़्यादा गर्म हो जाता है, तो गर्म पानी का ना तो आपको स्प्रे करना है अपने पौधे में या ना ही आपको अपने जो है वो मट्टी में देना है गमले का। तो आपको जो है दोस्तों पहले पानी को निकाल के अच्छे से ठंडा कर लेना है, उसके बाद आपको अपने पौधे में शावर करना है या फिर उसको जो है वो मट्टी में जो है वो देना है। अगर आप गर्म पानी उसमें दे दोगे दोस्तों तो आपके जो है वो पौधे सूख भी सकते हैं या फिर जो है वो जल भी सकते हैं। तो इसलिए दोस्तों हमें गर्म पानी का कुछ भी नहीं करना है। उसके बाद आपको जिस चीज़ का ध्यान रखना है दोस्तों वो ये है कि आपको जो है वो फ्लावर्स की कटिंग करना है। उसके अलावा आपको अपने पौधे में कहीं पे भी कैंची नहीं चलाना है। अगर आप सोचेंगे कि ये हमारी जो ब्रांच है वो बहुत ही ज़्यादा पतली हो गई है तो उसको हम कट करके हटा देते हैं, तो इस तरह का जो है दोस्तों गलती आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। अभी जो है दोस्तों हमारे पौधे की ग्रोथ भले ही जो है वो स्लो हो जाती है, रुकती नहीं है, स्लो हो जाती है, लेकिन हमारा पौधा ग्रोथ करता ही करता है। वो हमें उतनी तेज़ी से नहीं दिखाई देगा, लेकिन धीरे धीरे जो है दोस्तों हमारे पौधा ग्रोथ करता ही है। तो अभी हमें जो है ज़्यादा हार्ड प्रूनिंग या कोई भी ब्रांचेज की कटाई छटाई नहीं करना है, सिर्फ और सिर्फ सॉफ्ट प्रूनिंग करना है। जो इस तरह से फ्लावर्स आई हैं उनको हमें कट करना है। उसके अलावा हमें अपने जो है वो पौधे में कहीं पे भी कैंची नहीं चलाना है। अगर हम लोग इस तरह का गलती करेंगे दोस्तों तो फिर हमारा पौधा जो है वो स्ट्रेस में भी जा सकता है। तो इसलिए हमें इस तरह की गलती नहीं करना है। के बाद जो है दोस्तों हमें अभी अपने पौधे में बहुत सारे ऐसे जो है वो फंगिसाइड पेस्टिसाइड का अटैक भी दिखाई देता है। हमारे पौधे में जहाँ जहाँ देखोगे दोस्तों स्पाइडर्स का भी अटैक अटैक हो जाता है या फिर चींटी वगैरह या फिर छोटे मोटे कीड़ों का भी अटैक हो जाता है। तो अभी जो है दोस्तों हमें जो है वो महीने में एक बार कोई भी पेस्टिसाइड पाउडर का भी इस्तेमाल करना है अपने पौधे में, नहीं तो फिर जो है दोस्तों आप हल्दी पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हो। अपने सारे ही पौधे की गुड़ाई करके जो है वो सप्ते में एक बार सारे ही पौधे में एक एक चम्मच कर दे करके हल्दी पाउडर दे दोगे या फिर हल्दी पाउडर का और जो है वो लहसुन की कली को अच्छे से एक लीटर पानी में बॉयल करके और जो है आप इसमें स्प्रे भी कर सकते हो। उससे जो है दोस्तों तो आपके पौधे में किसी भी तरह की कीड़े मकोड़े लगे हैं तो फिर वो जो है बहुत ही तेज़ी से हट जाएंगे। मैं इसके बारे में आगे जो है दोस्तों एक डिटेल वीडियो भी आप सभी के साथ शेयर करूंगी किस तरह से आपको जो है वो फंगिसाइड और पेस्टिसाइड अपने घर में ही बनाना है। उसके बाद जो है दोस्तों अभी चलिए मैं सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक आप सभी को बता देती हूँ कि आपको जो है कौन सा खाद अपने गुलाब के पौधे में इस टाइम पे देना है, क्योंकि जो है दोस्तों अभी हमें कोई भी हार्ड फर्टिलाइजर अपने पौधे में नहीं देना है, क्योंकि हमारा पौधा जो है दोस्तों धूप से ऑलरेडी परेशान रहता है और अगर हम लोग कोई हार्ड फर्टिलाइजर इसमें दे देंगे तो हमारा पौधा जो है दोस्तों और भी ज़्यादा स्ट्रेस में चला जाएगा। तो हमें अभी कोई भी हार्ड फर्टिलाइजर नहीं देना है।
लेकिन हमें ये भी नहीं करना है कि अपने पौधे को खाना ही नहीं देना है। हमें अपने पौधे को खाना देना है दोस्तों, लेकिन जो ज़रूरी है वो अभी देना है। और ज़्यादा से ज़्यादा हम अभी कोशिश करेंगे दोस्तों कि तरल खाद ही अपने पौधे में दे, क्योंकि अभी जो है दोस्तों वो बहुत ही ज़्यादा धूप आ चुका है, तो हम ज़्यादा से ज़्यादा तरल पदार्थ देंगे तो हमारे पौधे को वो बहुत ही तेज़ी से फ़ायदा पहुँचाएगा। तो तरल खाद में जो है दोस्तों आप दे सकते हो वो है, ये देख सकते हैं, ये जो है दोस्तों गोबर की खाद को हमने दो से तीन दिन के लिए अच्छे से भिगो के छोड़ दिया था। तो ये देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से भीग गया है। तो इसका अब हम लोग अपने पौधे में इस्तेमाल करेंगे। इस तरह से जो है दोस्तों आपको अपने सारे ही पौधे में, इसका सारे ही फूल वाले फल वाले पौधे में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो। और इसका इस्तेमाल से जो है दोस्तों आपका पौधा बहुत ही अच्छे से ग्रोथ करता है और बहुत ही हेल्प मिलता है दोस्तों सारे ही न्यूट्रिशन मिलने का, क्योंकि गोबर का खाद जो होता है दोस्तों वो बहुत ही बेहतरीन खाद है, बहुत ही अच्छा खाद है हमारे सारे ही पौधे के लिए। अभी आप इसका इस्तेमाल सप्ते सप्ते भर में करोगे तो पूरे ही गर्मी जो है दोस्तों आपका पौधा कुछ इस तरह से एकदम हरा भरा बना रहेगा। गोबर की खाद के साथ साथ ही दूसरा भी मैं आप सभी को बता देती हूँ दोस्तों कि आपको कौन सा फर्टिलाइज़र इस्तेमाल करना है। तो दूसरा जो है दोस्तों वो आप वर्मी कम्पोस्ट भी इसमें इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन इस तरह से जो है दोस्तों आपको पानी में भिगा के उसको जो है उसका पानी को ही इस्तेमाल करना है। आपको पाउडर के फॉर्म में अभी से ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करने से आप बचे, क्योंकि अभी भी अगर पाउडर के फॉर्म में आप अपने पौधे में इस्तेमाल करोगे दोस्तों तो आपका पौधा जो है वो पौधा को जो है उतनी तेज़ी से वो फर्टिलाइज़र जो है वो नहीं मिलेगा। तो अभी जो है दोस्तों हमें तरल फॉर्म में ही कोई भी फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल करना है। उसके बाद अभी गर्मी में जो फर्टिलाइज़र आपको इस्तेमाल करना है दोस्तों वो है चाय की पत्ती। चाय की पत्ती जो होती है दोस्तों वो उसमें आपकी जो पौधे की मिट्टी है उसको जो है एसिडिक बना के रखता है, और आपके जो है वो पौधे की मिट्टी जब एसिडिक बनी रहेगी तो आपका जो पौधा है दोस्तों वो कुछ इस तरह से एकदम हरा भरा बना रहेगा। तो अभी जो है दोस्तों हम लोग चाय की पत्ती का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन चाय पत्ती का इस्तेमाल कितनी क्वांटिटी में आपको करना है दोस्तों, चलिए मैं आप सभी को बता देती हूँ। तो अगर आप फ्रेश चाय की पत्ती इस्तेमाल कर रहे हो तो आप पंद्रह दिन में एक चम्मच ही अपने पौधे में डालना, और अगर आप यूज़ की हुई चाय की पत्ती का इस्तेमाल कर रहे हो दोस्तों तो फिर आप दो चम्मच करके अपने सारे ही पौधे में इसको डाल सकते हो। और इसके इसके साथ ही जो दोस्तों इसके जगह पर अगर आप चाय पत्ती का इस्तेमाल नहीं करना चाहते हो तो फिर आप कॉफ़ी पाउडर का भी इस्तेमाल इसके जगह पर कर सकते हो। वो भी जो है दोस्तों आपके पौधे को नाइट्रोजन की मात्रा बहुत ही अच्छी मात्रा में प्रदान करेगा, तो आपका पौधा जो है दोस्तों कुछ इस तरह से एकदम हरा भरा बना रहेगा। उसके बाद जो फर्टिलाइजर आपको इस्तेमाल करना है दोस्तों वो है seaweed fertilizer. Seaweed fertilizer के जगह पे दोस्तों आप सीवीड ग्रेन्यूल या फिर सीवीड फर्टिलाइजर का जो है दोस्तों लिक्विड फॉर्म में भी आता है उसका भी इस्तेमाल कर सकते हो। सारा ही चीज़ जो है दोस्तों वो एक ही काम करेगा आपके पौधे में, लेकिन उसका इस्तेमाल जो है दोस्तों आप पंद्रह दिन में एक ही बार अपने पौधे में करना। और सीवीड फर्टिलाइजर जो होता है दोस्तों उसमें बहुत सारे ऐसे माइक्रो न्यूट्रिशन पाए जाते हैं और वो जो है दोस्तों आपके पौधे को हरा भरा बनाए रखने में और फूल के पौधे हैं तो फ्लावर्स की जो है फ्लावर्स लाने में और जो है फल के पौधे हैं तो फल लाने में बहुत ही तेज़ी से हेल्प करता है। तो इसका इस्तेमाल जो है दोस्तों अभी हम लोग गर्मी में करेंगे तो ये जो है हमारे गमले की मिट्टी में भी नमी को भी बनाए रखता है, नमी को बरकरार रखने में भी ये बहुत ही अच्छे से हेल्प करता है। तो इसलिए हमें गर्मी के सीज़न में इसका इस्तेमाल करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है दोस्तों। और इस, इसका इस्तेमाल किस तरह से करना है और कितनी क्वान्टिटी में करना है इसके बारे में मैं डिटेल वीडियो अपने वीडियो अपने चैनल पर शेयर कर चुकी हूँ। अगर आप नहीं देखे हैं तो जाके देख सकते हैं या फिर मैं डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक भी डाल दूँगी। इसके साथ ही आप और और कौन सा फर्टिलाइज़र अभी गर्मी में इस्तेमाल कर सकते हो, तो वो जो फर्टिलाइज़र है दोस्तों वो है रोज़ ब्लूम फर्टिलाइज़र। और ये फर्टिलाइज़र जो है दोस्तों ये स्पेशली रोज़ रोज़ प्लांट्स के लिए ही है और इसके बारे में जल्दी ही मैं अपने चैनल पे डिटेल वीडियो शेयर करने वाली हूँ दोस्तों, तो चैनल पे बने रहिएगा। अब मैं आप सभी को बता देती हूँ दोस्तों कि आपको आपको कौन कौन से फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल अभी गर्मी में नहीं करना है। वो है दोस्तों N P K, urea, D A P, इन सारे फर्टिलाइज़रों का आपको इस्तेमाल अभी जो है वो आने वाली गर्मी में बिल्कुल भी नहीं करना है। इस तो ये सारी फर्टिलाइज़र का आप इस्तेमाल बिल्कुल भी ना करें दोस्तों। बाकी आप मैंने जितनी भी सारी फर्टिलाइज़र बताया उन सारी फर्टिलाइज़रों का आप इस्तेमाल कर सकते हो और आने वाली गर्मियों में अपने पौधे को बचा सकते हो। तो आज का जो हमारा वीडियो था दोस्तों वो यही था कि आपको जो है ये समर सीजन में अपने पौधे को किस तरह से बचाना है और किस तरह से उसकी केयर करना है और कौन कौन से फर्टिलाइज़र देना है और कौन कौन से काम करना है और कौन से नहीं करना है। आप अगर सारे ही चीज़ समझ गए होंगे दोस्तों आप ये सारे चीज़ कर सकते हैं। और मैं भी दोस्तों यही सारे चीज़ करने वाली हूँ और यही सारे सारे चीज़ करके जो है दोस्तों आने वाले समर में अपने पौधे को बचा चुकी हूँ। तो इसलिए दोस्तों मैं आप सभी के साथ भी शेयर की हूँ। तो मेरी इस वीडियो में दी गई जानकारी अगर आपको अच्छी लगी दोस्तों तो मेरी इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर आप इस वीडियो के माध्यम से मेरे चैनल पर नए आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इस वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।